Good evening students, YouTube channel India old age में आपका स्वागत है। आज हम एक नए वीडियो आहत सिक्के अर्थात पंचमार के सिक्के किसे कहते हैं के साथ आपके सामने उपस्थित हैं। तो देखिएगा, यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नए नोटिफिकेशन मिलें और परीक्षा और इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी सामग्री आपको उपलब्ध हो सके। तो देखिएगा, आहत अर्थात दुख, तो किसी चीज़ को दुखी करके अर्थात यहाँ पर आहत का मतलब होगा हथौड़े से कूटना। तो जो सिक्के हथौड़े से, किसी भी धातु के सिक्के हों, चाहे वो हथौड़े से ठोक कर पीट कर बनाए जाते थे, वही आपके आहत सिक्के अर्थात पंचमार के सिक्के होते थे। तो देखिएगा, आहत सिक्के, आहत सिक्के, पंचमार के सिक्के 500 ईसा पूर्व के लगभग पुराने सिक्के जो दूसरी शताब्दी ईस्वी पूर्व तक के प्राप्त हुए हैं। भारत में प्रचलित प्राचीन मुद्रा तथा मुद्रा प्रणाली की यहाँ से शुरुआत हुई। प्रारंभ में चांदी के आहत सिक्के सर्वाधिक थे, तांबे कांसे के सिक्के भी प्राप्त हुए हैं। आहत सिक्के धातु के टुकड़े पर चिन्ह विशेष ठप्पा मारकर अर्थात पीट कर बनाए जाते थे। आहत सिक्कों पर चिन्हों के अवशेष भी मिलते हैं, जैसे मछली, पेड़, मोर, यज्ञ वेदी, हाथी, शंख, बैल, ज्यामितीय चित्र जिसमें वृत्त, चतुर्भुज, त्रिकोण के तथा खरगोश। तो कई बार पूछ लेते हैं कि आहत सिक्कों पर कौन कौन से चिन्ह मिले हैं, ठीक है। इन सिक्कों का कोई नियमित आकार नहीं था। ये राजाओं द्वारा जारी नहीं किए गए माने जाते हैं, बल्कि व्यापारिक समूहों से संबंधित माने गए हैं। अधिकांश आहत सिक्के पूर्वी यूपी, जो इलाहाबाद और शाहपुरा तथा बिहार, मगध से मिले हैं। आहत सिक्कों के प्रचलन से व्यापार में सुदृढ़ता प्राप्त हुई, नवीन संपन्न वर्गों का उदय हुआ। 500 ईसा पूर्व से 200 ईसा पूर्व में आहत सिक्के तत्कालीन जनजीवन में विनिमय के मुख्य स्रोत थे। प्रारंभ में चांदी के आहत सिक्के सर्वाधिक प्राप्त हुए, बाद में तांबे और कांस्य के आहत सिक्के भी मिलते हैं। आहत सिक्कों का शिल्प देखिएगा। आहत सिक्के धातु के टुकड़ों पर चिन्ह विशेष या ठप्पा मारकर या पीटकर बनाए जाते थे। आहत सिक्कों को धातु की अधिकरणी पर हथौड़े से पीटा जाता था, बाद में कतरनी से उसके टुकड़े बनाए जाते थे और अंत में इन टुकड़ों पर बिंब टांक लगाई जाती थी। निर्माण की इस आहत अर्थात चोट करने की पद्धति के आधार पर मुद्राविदों ने इन सिक्कों को आहत सिक्के नाम दिया। आहत सिक्कों पर प्राप्त आकृतियों में मछली, पेड़, मोर, यज्ञवेदी, हाथी, शंख, बैल, ज्यामितीय चित्र जैसे वृत्त, चतुर्भुज, त्रिकोण तथा खरगोश आदि जंतु मिलते हैं। आहत सिक्कों की विशेषता यह थी कि इन पर लेख न होकर मात्र प्रतीक टंके होते थे, ठीक है ना, अर्थात कोई चिन्ह होता था।
प्रारंभ में सिक्के केवल एक ओर ही टंके होते थे, बाद में सिक्कों पर दोनों ओर चिन्हों को अंकित किया जाने लगा था। ये प्राचीन कालीन आहत सिक्के बड़ी संख्या में देश के सभी भागों से मिलते हैं। अधिकांश आहत सिक्के उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद तथा बिहार के मगध से मिले हैं। आहत सिक्कों से ही व्यापार में सुदृढ़ एवं नवीन संवर्गों के उदय का मार्ग प्रशस्त हुआ था। महाजनपदों में प्रचलित आहत सिक्के, देखो महाजनपदों के बारे में हमने पहले पढ़ा है और महाजनपदों से संबंधित महत्वपूर्ण बातें उस समय के शासक वर्ग के बारे में हमने पहले वाले वीडियोज में पढ़ा है, वहाँ पे आप देखिएगा। तो महाजनपदों में प्रचलित आहत सिक्के, यह आहत सिक्के चांदी और तांबे की परतों पर अंकित होते थे। यह कह पाना अभी संभव नहीं है कि इन जनपदों में से किस किसने सबसे पहले ये सिक्के प्रारंभ किए। प्रत्येक जनपद के सिक्कों की बनावट, आकृति, वजन, धातु और स्वरूप एक दूसरे से पर्याप्त भिन्नता पाई गई है। अस्मक महाजनपद के सिक्के मोटे तथा गोल आकृति के होते थे। पांचाल सिक्कों में प्रमुख चिन्ह मत्स्य, वृष, हाथी सवार प्रमुख थे। सूरसेन के सिक्कों पर बिल्ली या सिंह की आकृति मिलती है। गांधार के आहत सिक्कों सिक्के पूर्णतः पूर्णतः अलग पाए गए हैं। यह एक से पौने दो इंच लंबे वर्तुलाकार शलाका सरीखे हैं। वत्स, काशी, कौशल, मगध, कलिंग और आंध्र के सिक्कों पर चार चार चिन्ह अंकित मिलते हैं। चांदी के सिक्के का निर्माण ईसा से पूर्व ही बंद कर दिया गया था, पर, पर, परंतु इनका चलन अगले 500 वर्षों तक बना रहा। गुप्तों के उदय तक चांदी के सिक्के नहीं मिलते। आहत मुद्रा की छाप से युक्त एक सांचा एरण जो सागर मध्य प्रदेश से मिलता है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में उल्लेख से पता चलता है कि उसके समय में तांबे के सिक्के भी प्रचलित थे। अधिकारियों को पण, जो कि चांदी की मुद्रा होती थी, द्वारा वेतन दिया जाता था। धातु बदलती रही, परंतु जिन सिक्कों पर चिन्हों का टंकण किया जाता था वे ही पंचमार्क या आहत सिक्के कहलाए। ठीक है, तो आहत सिक्के किसे कहा जाता है? जिन सिक्कों, जिस धातु को ठोक कर पीट कर बनाया जाता था और जिस पर चिन्ह बनाए जाते थे वो ही आहत सिक्के अर्थात पंचमार्क के सिक्के कहलाते थे। तो ये टॉपिक छोटा है लेकिन एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, तो आप इस वीडियो को अच्छे से देखना। अंत तक हमारे वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।